सम्मानी साथियों को मेरा नमस्कार एमकी एजूकेशन चनल में आपका स्वागत है साथियों आज हम इस्टिफ़न हौकिंग के एक रूचक लेख को पढ़ेंगे जो बहुत ही महत्पूर्ण है दुनिया का हर पढ़ा लिखा इनसान उनकी प्रतिभा को जानता है कि वे कितने महान इनसान थे आए साथियों सुरू करते हैं क्यों इस्टिफ़न हौकिंग ने लिखा ना कोई भगवान होता है और ना ही किस्मत मसहूर भोतिकी विज्ञानी और अंतिक्ष विशेशक के इस्टिफ़न हौकिंग कि जिन्दगी का बड़ा हिस्टा वेल चेहर पर बिता तब भी वे वो दुन्या को अपनी कई बड़ी खोज दे गए उन्होंने अपनी आखरी किताब में ये क्यों लिखा कि कोई भगवान नहीं होगा और ना कोई किस्मत साथिय महोती महत्पूल लेख है भगवान कहीं नहीं है किसी ने दुन्या नहीं बनाई और कोई हमारी किस्मत नहीं लिखता नास्तिक माने जाने वाले खगोल सास्त्री स्टीवन हौकिंग ने अपनी आखरी किताब में यहीं लिखा हौकिंग की इस किताब में कई उनिवर्स के बनने एलियन, इंटिलिजेंस, स्पेस, कोलोनाईजेशन और और अर्टिफिस्यल इंटिलिजेंस जैसे कई जरूरिस सवालों के जवाब दिये गए हैं उन्होंने अपनी आखरी किताब में भगवान के अस्तित्यों को मानने से इनकान कर दिया हौकिंग की किताब में कई बड़े सवालों के जवाब हैं उनकी किताब में लिखा है, सदियों से यह माना जाता रहा है कि मेरे जैसे डिसेबल लोगों पर भगवान का सराफ होता है लेकिन मेरा मानना है कि मैं कुछ लोगों को निरास करूँगा लेकिन मैं यह सोचना ज़्यादा पसंद करूँगा कि हर चीज की व्याख्या दूसरे तरीके से की जा सकती है क्या वहां भगवान है? वैसे हौकिंग की इस किताब का नाम ही है क्या वहां भगवान है? हौकिंग ने लिखा मेरी भविस्वानी है कि हम इस सेंचूरी के खत्म होते होते भगवान के दिमाग को समझने लगेंगे यह मेरा मानना है कि भगवान नहीं है किसी ने यूनिवर्स नहीं बनाया ना ही कोई हमारी किसमत चलाता है इस्टिवन होकिंग ने असी के दसक से अखिर से साब तोर पे ये कहना सुरू कर दिया कि भगवान का कोई आस्तितो नहीं होता वो अपनी बाते तरक के आधार पर रखते थे अपनी आखरी किताब में तो उन्होंने इस बार इस पर खुल कर लिखा क्या मरने के बाद जीवन है वो आगी लिखते हैं कि इससे मुझे इस बात का पूरा हिसास है कि ना कोई सौर्ग है ना ही मरने के बाद कोई जीवन है मेरा मानना है कि मरने के बाद जीवन है यह सोचना सिर्फ अपना खुशनूबा विचार हो सकता है इसके लिए कोई भरोसे मन साक्ष नहीं है हौकिंग की मौत के बाद उनके एस्टेंट ने प्रोजेक्ट पूरा करके किताब पब्लिश करने का फैसला लिया दुनिया भर में लोगों के दिलों में जगह बनाई इस्टिवन होकिंग ऐसे वग्यानिक हैं जिनोंने आंधुनिक दुनिया में इस्वर की सत्ता को नकार दिया अलबर्ट आइस्टीन के बाद इस्टिवन होकिंग ही एक विज्ञानिक के तोर पर दुन्या भर में लोगों के दिलों में अपनी जगह बना पाई 21 वर्ष की उमर में उन्हें मोटर निवरान नाम की बिमारी हुई ऐसा लग रहा था कि वे अपनी पीएजडी नहीं कर पाएंगे लेकिन सभी कयासों को गलत साबित कर वो 55 साल तक जीए इस्टिपन हॉकिंग को हमेशा लगता रहा कि उन्होंने जो कुछ मिला वो उनकी विकलांगता के चलते मिला हाला कि उन्होंने अंत्रिक्ष को लेकर कई एहम थियोरीज दी और हमारी धार्णाओं को तोड़ा 14 मार्च 2018 को इस्टिपन हॉकिंग को निधन हो गया वो ब्रेटेन के आक्सफोर्ड में 8 जनवरी 1942 को जनमे थे उनके पिता एक चिकित सा विज्ञानी थे जबकी मा दर्शन सास्त्र की इसना तक इस्टिपन हॉकिंग ने नंदन के पास इस्टिद संत अलवास इसकुल में शुरुवाती पढ़ाई की आक्सफोर्ड उनवर्शिटी से बहुती की में प्रथम सेनी की डिगरी हासिल की उनके सोथ की सुरुवात 1962 से हुई केंब्रिज उनवर्शिटी में एक इसना तक के तोर पर उनका नामंकन हुआ आईए और इनके बारे में हम महत्पून तथ्यों को जानते हैं असी के दसक से भगवान के अस्तित पर सवाल उठाना सुरू किया असी के दसक के आखिर में उन्होंने भगवान के अस्तित पर सवाल उठाया लेकिन यह सही है कि हौकिंग की बातों को दुन्या ने कभी नहीं नका रहा की किताबों की बिगने की गैरंटी हमेशा रहती थी उनकी सारी किताबें हमेशा बेस्ट सेलर रही जहां भी वो भासन देने जाते थे वहां हमेशा पूरी सीटे पहले से ही रिजर होती थी उनकी बातें लोग ध्यान से सुनते थे हौकिंग को हमेशा अपनी सफलताओं पर सं होता था हाला कि उनको हमेशा लगता था कि जो कुछ मिला वो उनकी योकता से नहीं बलकि उनकी विकलांगता की वजह से मिला वो हमेशा कहते थे कि लोग उनके काम की वजह से याद करें अंत्रिक्ष पर हमारी धानलाओं को बदला, हो सकता है कि हौकिंग हमारे समय से महान साइंटिस्ट नहीं रहे हो लेकिन वो महत्पुन-भोती की विज्ञानी चरूर थे जिनोंने अंत्रिक्ष के बारे में हमारी बहुत सी धानलाओं को तोड़ा और साइन्स के आधार पर नई थियोरीज बताई तो साथियों ये था एक महत्पों लेक एक महान विज्ञानिक का साथियों ऐसी ही रोचक जानकारी पाने के लिए मेरे एज्यूकेशन चैनल को और सब्सक्राइब करिए धन्यवाद